Hello everyone, we have question is if the first if the sum of the first 11 term of an AP a1 comma a2 comma a3 dash dash is 0, a1 not equal to 0, then the sum of the AP a1 comma a3 comma a5 comma dash dash a23 is k a1 where k is equal to, हमें यहाँ पे k a1 की k की वैल्यू फाइंड आउट करना है, जिसके लिए हमें यहाँ पे दो सीरीज दिया हुआ है। एक सीरीज का हमें टर्म एस इलेवन का टर्म हमें क्या जीरो दिया है, मतलब कि यहाँ से क्या दे रखा है S eleven equal to zero दिया है, a one plus a two यहाँ पे इसका सम दिया हुआ है। सम दिया है मतलब कि यहाँ से हमें अगर हम समीशन का फॉर्मूले की बात करें तो यहाँ से क्या हो जाएगा, यहाँ पे क्या आ जाएगा ये एन बाई हो जाएगा टू इंटू ए हो जाएगा टू ए प्लस में हो जाएगा यहाँ से एन माइनस में हो जाएगा यहाँ से क्या वन इंटू में डी हो जाएगा। तो अगर इसका हम फर्स्ट टर्म देखें तो फर्स्ट टर्म क्या आ जाएगा यहाँ से, फर्स्ट टर्म में यहाँ पे क्या ए वन हो जाएगा और डी हमें नहीं दिया है तो और एन इक्वल टू क्या इलेवन दिया, जब मैंने एन इक्वल टू हम यहाँ पे इलेवन पुट करें तो क्या हो जाएगी ये एस इलेवन हो जाएगा, इक्वल टू हो जाएगा यहाँ से क्या इलेवन डिवाइड बाई हो जाएगा टू इंटू यहाँ पे क्या टू ए वन हो जाएगा और प्लस क्या हो जाएगा यहाँ से टेन डी। इसकी वैल्यू हमें क्वेश्चन में कितना जीरो दिया हुआ है, तो यहाँ से क्या हो जाएगा टू ए वन हो जाएगा और प्लस में हो जाएगा ten d equal to zero. तो हम यहाँ से जब बोथ साइड हम टू से डिवाइड करें तो यहाँ पे क्या आ जाएगा ए वन हो जाएगा और प्लस में हो जाएगा क्या फाइव डी इक्वल टू जीरो। इसको यहाँ से क्या इक्वेशन फर्स्ट कंसीडर कर लेते हैं। अब हमें क्वेश्चन में क्या बोल रहा है कि हम इस सीरीज का सम फाइंड आउट करना है। इस सीरीज का सम मतलब कि यहाँ पे हम क्या लिखेंगे a one plus a three plus a five plus dash dash यहाँ पे क्या लिखा है ए ट्वेंटी थ्री लिखा हुआ है, यहाँ से क्या ए ट्वेंटी थ्री। तो यहाँ से क्या वैल्यू आ जाएगी ए वन, यहाँ पे क्या हो जाएगी ये ए वन हो जाएगा, ए वन प्लस में क्या आ जाएगा यहाँ से, इसको मैं कैरी डाउन करूंगा यहाँ से ये सीरीज हो जाएगी ए वन प्लस में क्या टू डी हो जाएगा और यहाँ पे क्या हो जाएगी ये ए वन प्लस में क्या हो जाएगा यहाँ से फोर डी हो जाएगा प्लस डैश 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 यहाँ पे क्या हो जाएगी ये ए वन प्लस में क्या हो जाएगा यहाँ से ये ट्वेंटी डी आ जाएगा। तो अगर हम यहाँ पे नंबर ऑफ टर्म की बात करें तो यहाँ पे कितने होंगे a one a three a five a twenty three, मतलब कि ट्वेंटी फोर टर्म में से ट्वेल्व टर्म क्या होते हैं सम ऑड होते हैं और ट्वेल्व टर्म क्या ए वन होते हैं। तो यहाँ पे एन की वैल्यू क्या होगी यहाँ से एन इक्वल टू क्या इलेवन होगा, सॉरी ट्वेल्व होगा, ट्वेल्व इंटू क्या हो जाएगा यहाँ से ट्वेल्व इंटू हो जाएगा ए वन प्लस में यहाँ से क्या इसमें हम जब डी कॉमन लेंगे या टू डी कॉमन लेते हैं तो जब यहाँ से हम टू डी कॉमन ले लेंगे तो क्या आएगी यहाँ से हो जाएगा क्या वन प्लस हो जाएगा टू प्लस में थ्री प्लस डैश डैश, यहाँ पे क्या होगा ट्वेंटी टू डी होगा, ये क्या होगा यहाँ से ट्वेंटी टू डी होगा। तो यहाँ और यहाँ पे क्या आ जाएगा प्लस में हो जाएगा क्या दिस इज इलेवन। तो इसको जब सॉल्व करें तो क्या हो जाएगा यहाँ से ट्वेल्व ए वन हो जाएगा और प्लस में हो जाएगा यहाँ से क्या टू डी इंटू यहाँ पे एन टर्म का समेशन फॉर्मूला क्या होता है N into N plus one by two. तो यहाँ से क्या हो जाएगा इलेवन इंटू में क्या हो जाएगा ट्वेल्व और डिवाइड बाई आ जाएगा टू। तो ये किस यहाँ पे क्या आ जाएगा, इसको जब सॉल्व करेंगे तो यहाँ पे क्या वैल्यू आ जाएगी, ये ट्वेल्व ए वन हो जाएगा प्लस यहाँ पे इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा वन, वन थर्टी टू हो जाएगा, यहाँ से वन थर्टी टू डी हो जाएगा। और डी के वैल्यू क्या हो जाएगी, यहाँ से जब इसको सिंप्लीफाई करें तो यहाँ से डी आ जाएगा, डी इक्वल टू हो जाएगा यहाँ से क्या माइनस में क्या a one divide by five हो जाएगा। तो जब यहाँ से इसको हम सॉल्व करें तो क्या हो जाएगा, हो जाएगा यहाँ से क्या ट्वेल्व ए वन हो जाएगा और माइनस में हो जाएगा यहाँ से क्या one thirty two A one divide by five. जब इसको हम सॉल्व करें तो क्या हो जाएगा यहाँ से सिक्सटी ए वन हो जाएगा और माइनस में हो जाएगा यहाँ से क्या one thirty two A one divide by five. तो इसको जब सॉल्व यहाँ पे क्या हो जाएगा माइनस में क्या हो जाएगा सेवेंटी टू ए वन अपान में क्या फाइव आ जाएगा। तो ये किसके इक्वल दे रखा है हमें यहाँ पे क्वेश्चन में, अगर इसको हम कंपेयर करें तो हमें पे क्या के ए वन के इक्वल दिया हुआ है। तो ये वैल्यू जो हमें क्वेश्चन में दिया है ये क्या दे रखा है यहाँ से के ए वन दिया हुआ है। तो हम यहाँ से के की क्या वैल्यू फाइंड हो जाएगी, के इक्वल टू हो जाएगा यहाँ से माइनस में हो जाएगा क्या सेवेंटी टू डिवाइड बाई फाइव आ जाएगा। तो minus seventy two divide by five means यहाँ पे डी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा।